नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel पे। आज फिर से मैं आप सभी के लिए क्लास ट्वेल्थ होम साइंस जो सिलेबस के पॉइंट्स हैं उसको लेके आया हूं। इस पॉइंट का नाम है K.G.B.V. थोड़ा सा कंफ्यूजन होता है इस नाम को सुन के, लेकिन इसका फुल फॉर्म जो है वो है कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय। ये क्लास ट्वेल्थ के लिए काफी महत्वपूर्ण पॉइंट्स रहेगा क्योंकि सिलेबस में इस बार इस पॉइंट को ऐड किया गया है और काफी महत्वपूर्ण भी है। तो आइए शुरुआत करते हैं कि कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय जो है, जो class twelfth home science new syllabus 2024 to 2025 रहेगा, इसके बारे में आपको पढ़ना है। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं कस्तूरबा गांधी आवासीय विद्यालय से। देखिए, आवासीय कहने का मतलब है जहां पे बच्चे रह भी सकते हैं। खासकर जो कस्तूरबा गांधी विद्यालय होता है या स्कूल होता है, ये लड़कियों के लिए होता है, गर्ल्स के लिए स्कूल स्पेशल बनाया गया था और अभी भी चल रहा है। हर जगह आपको अपने गांव, जिला, राज्य में आपको कस्तूरबा गांधी आवासीय विद्यालय या फिर कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय देखने को मिल जाएगा। तो आज हम इसी चैप्टर में इसी पॉइंट्स के बारे में पढ़ने वाले हैं। हालांकि स्कूल का फोटो मैंने यहाँ पे संलग्न किया है, जो देखने से आपको थोड़ा जर्जर टाइप का लगेगा, हालांकि सरकारी स्कूल का यही हाल होता है। लेकिन आपने गौर किया होगा इस स्कूल में भी कैमरा लगा हुआ है। अब ये चल रहा है या नहीं चल रहा है इसकी कोई गारंटी नहीं है, लेकिन मैं आपको समझाने के लिए इस विद्यालय का इमेज लगा दिया हूँ। इसका नाम है कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय। तो आइए शुरुआत करते हैं कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय के बारे में। यह सर्व शिक्षा अभियान ग्रामीण क्षेत्रों की बालिकाओं को शिक्षित करने की भारत की एक योजना है, भारत सरकार की एक योजना है। समझ लीजिए इस पॉइंट को कि भारत सरकार ने एक योजना बनाई जिसमें जो गांव में लड़कियां होती है, जो बालिकाएं होती है, जो किशोरियां होती है, उनको शिक्षित करने के लिए भारत सरकार के द्वारा एक योजना बनाया गया और इसी योजना के तहत कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय का निर्माण किया गया। यह योजना भारत सरकार के कानून राइट टू एजुकेशन को लागू करने में भी सहायक हो रही है। K.G.B.V जो है वो प्रत्येक जिले के पिछड़े हुए इलाके या फिर जो कमजोर इलाके होते हैं उन खंडों में खोले जा रहे हैं। अभी भी नए नए विद्यालय खोले जा रहे हैं। हालांकि ये है कस्तूरबा गांधी जो महात्मा गांधी की पत्नी थी और इन्हीं के नाम को लेके कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय का शुरुआत हुआ था। तो ये तो हमारा कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय के बारे में था। आगे हम देखते हैं कि कस्तूरबा गांधी जो बालिका विद्यालय है, जिसे आपसे एग्जाम में K.G.B.V भी पूछा जा सकता है, ये भारत सरकार की एक योजना है जिसका उद्देश्य क्या है, ग्रामीण क्षेत्रों में लड़कियों की शिक्षा को बढ़ावा देना। मतलब जो गांव का एरिया है, जो गांव के क्षेत्र है, उसमें भी लड़कियों को सही तरीके से शिक्षा दिया जाए, इसी कारण से कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय का निर्माण किया गया। इस योजना के तहत विशेष रूप से उन जिलों में जहां महिलाएं साक्षरता दर कम है, मतलब कि ऐसे जिले को टारगेट किया जाता है, ऐसे डिस्ट्रिक्ट्स को टारगेट किया जाता है जहां पे लड़कियों को खास पढ़ाई के ऊपर ध्यान नहीं दिया जाता है। ये उनके पेरेंट्स हो, अभिभावक हो, जो उनको पढ़ने के लिए उतना प्रोत्साहित नहीं करते हैं। तो इन क्षेत्रों में लड़कियों को पढ़ाने के लिए kasturba gandhi बालिका विद्यालय की शुरुआत की गई और बालिका शिक्षा की स्थिति दयनीय है, मतलब ऐसे जिले जहां पे लड़कियों की शिक्षा को ज्यादा ध्यान नहीं दिया जाता है, उन क्षेत्रों में इन स्कूलों को खोला जाता है। आवासीय विद्यालय भी स्थापित किए गए हैं, मतलब कई सारे ऐसे स्कूल भी खोले गए हैं जहां पे लड़कियां रह के हॉस्टल टाइप का, मतलब जहां पे लड़कियां रहती भी है और पढ़ाई भी करती है। योजना का नाम जो है वो महात्मा गांधी की पत्नी कस्तूरबा गांधी के नाम पे रखा गया है। मैंने आपको पहले भी स्लाइड में बताया था, ये तो हमारे महात्मा गांधी हैं और ये उनकी पत्नी कस्तूरबा गांधी है और इन्हीं के नाम को लेके इस विद्यालय का नाम रखा गया था कस्तूरबा गांधी। तो देखिए, जो स्वयं महिलाओं की शिक्षा और सशक्तिकरण का समर्थक थी, खासकर अगर हम महात्मा गांधी की पत्नी की बात कर लें, कस्तूरबा गांधी की बात कर लें, तो ये महिलाओं के अच्छे जीवन और अच्छे भविष्य के लिए काफी प्रयत्नशील थी। ये महिलाओं को अच्छी शिक्षा दिलवाने की कोशिश कर रही थी और उन्हें सेल्फ इंडिपेंडेंट बनाने की कोशिश कर रही थी। इसी कारण से इस योजना का नाम कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय रखा गया। हम बात करेंगे कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय योजना की प्रमुख विशेषताओं के बारे में। तो सबसे पहली विशेषता तो इसका है लक्ष्य समूह। अब लक्ष्य समूह क्या होता है? यह योजना विशेष रूप से अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग और अल्पसंख्यक समुदायों की बालिकाओं के लिए है। यह जो योजना थी, जो ये विद्यालय है या फिर आप कह सकते हैं यह जो स्कूल है, जो कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय के नाम से जाना जाता है, इसे खोलने के लिए सबसे पहले अनुसूचित जाति, मतलब जो पिछड़े जाति के वर्ग के लोग होते हैं, या फिर अनुसूचित जनजाति या पद दलित लोग या फिर अन्य पिछड़ा वर्ग या फिर या फिर अल्पसंख्यक समुदाय, अल्पसंख्यक समुदाय मतलब जिनकी संख्या कम होती है और ऐसे बच्चे जो नहीं पढ़ पाते, खासकर लड़कियां, उनके लिए यह लक्ष्य रखा गया कि कस्तूरबा गांधी विद्यालय के माध्यम से उन सभी बालिकाओं को, किशोरियों को शिक्षा प्रदान किया जाएगा जो इन सभी से पिछड़े हुए हैं। दूसरा जो है लक्ष्य वो है शैक्षणिक स्तर। याद रखिएगा कि ये क्लास सिक्स से लेके क्लास ट्वेल्थ तक की लड़कियों के लिए विद्यालय स्थापित किए गए थे। कक्षा सिक्स से लेके क्लास सिक्स से लेके क्लास ट्वेल्थ तक की जितनी भी बालिकाएं हैं, जितनी भी लड़कियां हैं, उनको इसमें पढ़ाया जाता है। उन्हीं की शिक्षा को आगे बढ़ाने के लिए इस विद्यालय का निर्माण किया गया था। नेक्स्ट पॉइंट है इसका आवासीय सुविधा। आवासीय सुविधा के बारे में मैंने आपको बताया है कि ये सुविधा ऐसी होती है कि विद्यालय में ही बालिकाओं के रहने का उत्तम प्रबंध होता है। यह एक आवासीय विद्यालय योजना है, मतलब कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय जो है वो आवासीय योजना है। यहाँ पे लड़कियों के रहने, खाने पीने के भी उत्तम प्रबंध किए जाते हैं, जहां छात्राओं को मुफ्त में आवास प्रदान किया जाता है, मतलब कि घर दिया जाता है।
इनको भोजन प्रदान किया जाता है, पुस्तकें प्रदान की जाती है और अन्य शैक्षणिक सामग्री प्रदान की जाती है। जो उनको पढ़ाई लिखाई में जरूरी होता है वो सारी चीजें उनको कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय के आवासीय सुविधा में आसानी से प्राप्त हो जाता है। पॉइंट है इसमें सर्व शिक्षा अभियान का हिस्सा। देखिए K G B V सर्व शिक्षा अभियान एस एस ए का ही हिस्सा है, जो भारत सरकार की एक प्रमुख पहल है, जिसके माध्यम से भारत सरकार चाहता है कि जो पिछड़े जाति के लोग हैं, अनुसूचित जाति हो गए, अनुसूचित जनजाति हो गया, पिछड़ा वर्ग हो गया, पद दलित वर्ग हो गया, इन सभी को प्राथमिक शिक्षा प्राप्त हो। सार्वभौमिक बनाना कहने का मतलब है सभी को, समाज में रहने वाले इन सभी गरीब लड़कियों को मुफ्त में शिक्षा, आवास, भोजन और पढ़ाई से जुड़ा हुआ सामग्री प्रदान किया जाए। नेक्स्ट पॉइंट हमारा कहता है कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय की स्थापना और संचालन। तो ये विद्यालय राज्य सरकारों और केंद्र शासित प्रदेशों में प्रशासन द्वारा संचालित किए जाते हैं। राज्य सरकार कहने का मतलब है कि भारत के अंदर जितने भी राज्य हैं उन राज्यों में ये विद्यालय वहां के स्थानीय सरकार के द्वारा चलाई जाती है। साथ ही साथ जो केंद्र शासित प्रदेश है हमारे भारत देश में, उन सभी जगहों पर ये केंद्र के माध्यम से अर्थात केंद्र सरकार के माध्यम से चलाया जाता है और भारत सरकार द्वारा वित्तीय सहायता भी प्रदान की जाती है। इन सभी कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट जो है, मतलब जो केंद्र सरकार है, वो पैसे मतलब कि वित्तीय सहायता भी प्रदान करता है ताकि इन सभी लड़कियों की शिक्षा मुफ्त में प्रदान की जा सके। नेक्स्ट पॉइंट हमारा कहता है सर्वांगीण विकास। विद्यालय में शैक्षिक शिक्षा के साथ साथ खेलकूद, सांस्कृतिक गतिविधियां, व्यावसायिक शिक्षा पर भी ध्यान दिया जाता है ताकि लड़कियां इसमें पढ़ के अपने आप को भविष्य में और ऊपर तक ले जा सके, ताकि लड़कियों का सर्वांगीण विकास हो सके। अगर लड़कियों को भी व्यवसाय के बारे में, सांस्कृतिक गतिविधियों के बारे में, खेल कूद के बारे में शिक्षा दिया जाए तो वो आगे चल के इसमें अपने भविष्य को उज्जवल कर सकते हैं। यही हमारा सर्वांगीण विकास कहलाता है। इस योजना का उद्देश्य समाज के कमजोर और वंचित वर्ग की लड़कियों को शिक्षा के माध्यम से सशक्त बनाना है। भारत सरकार ने इस योजना को लागू क्यों किया, यदि ऐसा प्रश्न आपके मन में आए तो आप इसके जवाब में लिखोगे कि जो लड़कियां या जो किशोरियां या जो वंचित वर्ग है, जो पढ़ाई लिखाई में हिस्सा नहीं ले पा रहे, उनको पढ़ाई लिखाई में अग्रसर बनाने के लिए इस योजना को शुरुआत किया गया था, ताकि वो आत्मनिर्भर बन सके, वो पढ़ लिख के सेल्फ इंडिपेंडेंट बन सके, अपने समाज में सकारात्मक बदलाव ला सके। क्योंकि अगर समाज में बदलाव लाना है तो उसके लिए एडुकेशन अर्थात शिक्षा का होना बहुत जरूरी है।
भारत में केंद्र सरकार ने सर्व शिक्षा अभियान को बढ़ावा देने के लिए, सर्व शिक्षा अभियान जो भारत सरकार का चलता है, इसको और तेजी से बढ़ाने के लिए kasturba gandhi बालिका विद्यालय योजना का निर्देशन में देश भर में, पूरे भारत देश में 750 आवासीय स्कूल खोलने का प्रावधान किया था या किया है। मतलब टोटल 750 स्कूल को खोलने का प्रावधान किया है, जिससे वंचित वर्ग की लड़कियां, किशोरियां इसमें पढ़ाई करके अपने भविष्य को उज्जवल कर सके। इस योजना का शुभारंभ मतलब स्टार्टिंग कब किया गया था? 2006 से 2007 में किया गया था। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट रहेगा। 2006 से 2007 में इसको शुरू किया गया। इन विद्यालयों में कम से कम 75% सीटें जो होती है वो अनुसूचित जाति एवं जनजाति के लिए होता है, पिछड़ा वर्ग तथा अल्पसंख्यक वर्गों की बालिकाओं के लिए आरक्षित होता है और बाकी 25% जो है वो गरीबी रेखा के नीचे जीवन यापन करने वाले परिवार के बालिकाओं के लिए। मतलब अगर 100% सीटों की अगर बात कर लें तो 75% सीट जो है वो तो अनुसूचित जाति एवं जनजाति के लिए, पिछड़ा वर्ग एवं अल्पसंख्यक वर्ग के महिलाओं एवं बालिकाओं के लिए। बाकी जो 25% सीट बच गया वो ऐसे लड़कियों के लिए है जो गरीबी रेखा से नीचे है, मतलब काफी गरीब परिवार की वो लड़कियां हैं, इनको 25% सीट अलॉट किया जाता है। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना के सार्थक बनाने के लिए कस्तूरबा गांधी बालिका आवासीय विद्यालय में अब 12वीं तक पढ़ाई की जाती है, पढ़ाया जाता है, मतलब 12वीं तक के बच्चों को इसमें शिक्षा प्रदान किया जाता है। यहाँ पे आप एक इमेज के माध्यम से बेटी पढ़ाओ और बेटी बचाओ को भी देख सकते हैं। इसमें भारत सरकार ने काफी योगदान दिया है ताकि भारत की लड़कियां भी अब सशक्त हो, सेल्फ इंडिपेंडेंट हो और समाज के बदलाव में अपनी अहम योगदान को दे। तो ये पॉइंट सब जो है वो आपको kasturba gandhi विद्यालय के बारे में पढ़ना था। इस प्रकार से आपने देखा K.G.B.V जो kasturba gandhi बालिका विद्यालय है वो ये पॉइंट यहाँ पे जो सिलेबस में इस बार ऐड किया गया है समाप्त हो गया है। तो आशा करता हूँ वीडियो में दी गई जानकारी पसंद आया होगा। जानकारी पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इसी प्रकार के एजुकेशनल वीडियो आपको हमेशा प्राप्त होता रहे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।